हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का Volcano IAS के डेली Current Affairs के डिस्कशन में। तो स्टूडेंट्स, आज का जो Current Affairs का जो डिस्कशन है उसको हम स्टार्ट करते हैं। हमारे फर्स्ट टॉपिक की अगर हम बात करें, फर्स्ट टॉपिक है छत्रपति शिवाजी महाराज के बारे में। रिसेंटली शिवाजी महाराज की जो जयंती है उसका सेलिब्रेशन किया गया, तो इस वजह से छत्रपति शिवाजी महाराज न्यूज़ के अंदर में थे। तो उनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को अगर हम देखने की कोशिश करें तो स्टूडेंट, शिवाजी महाराज का जो जन्म है, शिवाजी महाराज का जो जन्म है वो 1630 के समय हमको देखने के लिए मिलता है। आपको अगर हिस्ट्री को अगर आपको अच्छे से अंडरस्टैंड करना है तो आपको क्रोनोलॉजिकल टाइम पीरियड आपको पता होना चाहिए। कंटेम्प्रेरी इनके किंग कौन हुआ करते थे, जब ये पावर के अंदर हुआ करते थे छत्रपति शिवाजी महाराज, तो बेसिकली इनके कंटेम्प्रेरी जो मुगल किंग हुआ करते थे उनका नाम है औरंगजेब। औरंगजेब इनके जो कंटेम्प्रेरी हैं वो किंग हुआ करते थे, बादशाह हुआ करते थे मुगल एम्पायर के। और स्टूडेंट्स, हमें देखने के लिए मिलता है कि जब तक शिवाजी महाराज यहाँ पावर के अंदर रहते हैं, 1630 से लेकर 1680 का जो समय है ये इनका टाइम पीरियड है। 30 से 80 तक ये पावर के अंदर रहते हैं। तो छत्रपति शिवाजी महाराज जब तक पावर के अंदर रहेंगे तो औरंगजेब कभी भी मराठा एम्पायर को सप्रेस करने में सक्सेसफुल नहीं हो पाए, एक्सेप्ट एक यहाँ पे आपको एक ट्रीटी देखने के लिए मिलती है 1665 के समय में, जो ट्रीटी ऑफ पुरंदर के रूप से जिसको जानते हैं। तो पुरंदर की एक संधि एकमात्र ऐसी संधि है जिसके अंदर मराठा एम्पायर समहाउ कॉम्प्रोमाइज़ करता है औरंगजेब के साथ में। बट जैसे ही औरंगजेब शिवाजी महाराज की डेथ होती है 1680 के समय में, क्योंकि औरंगजेब का टाइम पीरियड आपको पता होना चाहिए कि सेवेंटी, 1707 तक औरंगजेब का टाइम रहा है। औरंगजेब का जो टाइम है 1658 से लेकर 1707 तक रहा है। तो औरंगजेब उनके बाद में after the death of Shivaji Maharaj के बाद में अपना जो मराठा एम्पायर एक थ्रेट के रूप में देखा जाता था उस समय मुगल एम्पायर के लिए, तो उसको यहाँ पे सप्रेस करने में सक्सेसफुल रहे। क्योंकि after the death of Shivaji Maharaj उनके 8 या 9 साल के बाद में संभाजी को यहाँ पे मार दिया जाता है, संभाजी की डेथ होती है। उसके बाद में कंटिन्यू इंटरनल कन्फ्लिक्ट के अंदर चला जाता है जो मराठा एम्पायर है कि पावर को कौन यहाँ पे गेन करेगा। अगर हम बात करें छत्रपति शिवाजी महाराज की, तो एक फाउंडर हुआ करते थे मराठा किंगडम के। मराठा किंगडम को इन्होंने स्थापना की, उसके एक नेचुरल एक कुशल शासक हुआ करते थे। इनके द्वारा काफ़ी सारी जो बैटल्स हैं उनके अंदर इनके द्वारा लड़ाई लड़ी गई है। 1630 का जो समय है जिसके अंदर ये इनका जन्म होता है शिवनेरी फोर्ट के अंदर में। स्टूडेंट, शिवाजी महाराज से रिलेटेड काफ़ी सारे जो फोर्ट्स हैं आपको देखने के लिए मिलते हैं। वैसे आपको फोर्ट्स की जो प्रेजेंस है, जो किले जो होते हैं, इनकी जो प्रेजेंस है आपको राजस्थान के अंदर अच्छे से देखने के लिए मिलेगी। बट आपको मराठास के अंदर भी जो किले हैं उनकी जो प्रेजेंस है, उनका जो इम्पोर्टेंस है वो आपको देखने के लिए मिलेगा। तो राजस्थान और महाराष्ट्र के अंदर एक सिमिलरिटी आपको इस तरीके से देखने के लिए मिलती है। तो इनका शिवनेरी फोर्ट के अंदर इनका जन्म होता है। अभी रिसेंटली इनका एक फोर्ट है वो भी न्यूज़ के अंदर में था, कोंडाणा का फोर्ट है वो न्यूज़ के अंदर इस वजह से था, उससे रिलेटेड एक मूवी है वो रिलीज़ हुई थी, अजय देवगन की एक मूवी है जिसके अंदर कोंडाणा फोर्ट की जो बैटल है उसको दिखाया गया है। इसके अलावा स्टूडेंट्स इनका जो 1674 के समय में इनका जो कोरोनेशन हुआ था शिवाजी महाराज का, वो रायगढ़ के फोर्ट के अंदर हुआ था। अगर आपने रायगढ़ के फोर्ट की जो फोटो है वो नहीं देखी है, क्योंकि किस तरीके से हिल के टॉप के ऊपर वो सिचुएटेड है, और रायगढ़ का फोर्ट रिसेंटली न्यूज़ के अंदर में भी था, आपको ये भी पता होना चाहिए, रिसेंटली न्यूज़ के अंदर में भी था, एक या दो दिन के अंदर ही रायगढ़ का फोर्ट। तो रायगढ़ के फोर्ट के अंदर इनका कोरोनेशन हुआ। इनको फादर माना जाता है, इंडियन नेवी के फादर के रूप में इनको रिकॉग्नाइज किया जाता है, क्योंकि इन्होंने नेवल फोर्सेज की जो इम्पोर्टेंस है उसको रिकॉग्नाइज किया था कोंकण रीजन के अंदर। स्टूडेंट्स, शिवाजी महाराज के बाद में जब मैसूर का जो किंगडम है वो पावर के अंदर आता है, हैदर अली और उनके जो बेटे हैं टीपू सुल्तान, टीपू सुल्तान भी कंटिन्यू न्यूज़ के अंदर देखने के लिए मिलते हैं। प्रेजेंट की जो पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज़ की वजह से कंटिन्यू उनको न्यूज़ के अंदर देखा जाता है, जिन्होंने बेसिकली श्रृंगेरी का जो शारदा टेम्पल है उसके लिए भी डोनेशन उनके द्वारा दिया गया था, मैसूर के जो राजा हुआ करते थे टीपू सुल्तान, और उनके काफ़ी सारे जो इनिशिएटिव्स हैं उनके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो अगर हम बात करें कि जो शिवाजी महाराज हैं उनके द्वारा नेवल फोर्सेज को एक इम्पोर्टेंस के रूप में रिकॉग्नाइज किया, वो ही नेवल इम्पोर्टेंस को रिकॉग्नाइज किया जाता है टीपू सुल्तान के द्वारा। फिर टीपू सुल्तान को किस तरीके से चारों तरफ से घेर के अंग्रेज़ों द्वारा के सरेंडर कराया जाता है और उनको मार दिया जाता है श्रीरंगपट्टनम के अंदर 1799 के समय में। इसके अलावा स्टूडेंट्स अगर हम बात करें जो इनिशियल फेज हमारा मेडिवल हिस्ट्री का है, उस समय चोला एम्पायर होता है। राजा राजा चोल और राजेंद्र चोल के बारे में आपने सुना होगा। तो राजेंद्र चोल के द्वारा भी जिस तरीके से नेवल की जो प्रेजेंस है, नेवल की जो इम्पोर्टेंस है, उसको रिकॉग्नाइज करवाया गया था। और साउथ ईस्ट एशिया के जो नेशंस हैं वहाँ पे उनके द्वारा अपनी जो नेवल फोर्सेस हैं उनको सेंड किया गया। हमारी नेवी को भी, नेवी के द्वारा भी प्रेजेंटली जो शिवाजी का, शिवाजी की जो बेसिकली नेवल का जो इंटरेस्ट था उसको रिकॉग्नाइज किया गया है अभी सितंबर के अंदर ही। तो ये Current Affairs के अंदर था, करंटली भी आपको इनके बारे में पता होना चाहिए, इनके नेवल का किस तरीके के जो एडवेंचर हुआ करते थे उन सब के बारे में। शिवाजी महाराज बेसिकली एक सेक्युलर रूलर हुआ करते थे। इनकी आर्मी के अंदर आपको मुस्लिम्स भी देखने के लिए मिलते हैं। वुमेन्स के ये सपोर्टर हुआ करते थे, उनको एम्पावर किया करते थे। इनकी एक काउंसिल हुआ करती थी, काउंसिल को बोला करते थे अष्ट प्रधान, जिसके अंदर टोटल 8 लोग हुआ करते थे। ये लोग बेसिकली शिवाजी महाराज को एडवाइस किया करते थे। तो इनका अष्ट प्रधान कॉन्सेप्ट हुआ करता था। ये आपसे पूछा जा सकता है कि अष्ट प्रधान किन से रिलेटेड है, तो मराठा एम्पायर है जिनमें शिवाजी महाराज से रिलेटेड है। जिसमें अगर हम प्राइम मिनिस्टर की कॉन्सेप्ट की बात करें, मोस्ट पावरफुल जो छत्रपति हुआ करते, छत्रपति के बाद में जो मोस्ट पावरफुल पर्सन हुआ करते थे वो आपको पेशवा देखने के लिए मिलते हैं, जिनको मुख्य प्रधान के रूप से भी जाना जाता है। अमात्याज हैं, मंत्री हैं, सचिव हैं, इसके अलावा और भी सेनापति हैं, पंडित राव हैं, न्यायाधीश हैं, राजा राम हैं। वो एक नई पोस्ट है जो बेसिकली लेटर फेज में क्रिएट की जाती है। तो इस तरीके से इनका जो अष्ट प्रधान है वो आपको देखने के लिए मिलता है। स्टूडेंट्स, मराठा एडमिनिस्ट्रेशन की अगर हम बात करें तो मराठा एडमिनिस्ट्रेशन बेसिकली जो मलिक अंबर है, मलिक अंबर बेसिकली जो अहमदनगर से रूल किया करते थे, महमूद गवाह है जो बहमनी एम्पायर से बिलोंग किया करते थे, तो उन्हीं के एडमिनिस्ट्रेशन की बेस पे, उन्हीं के कम्प्लीटली कॉपी बेस्ड पे आपको देखने के लिए मिलता है। लैंड मेजरमेंट के लिए इनके द्वारा काठी जो कॉन्सेप्ट हुआ करता था मलिक अंबर का, उसी को एक यूनिट माना गया था शिवाजी महाराज के द्वारा। तो स्टूडेंट्स, इस तरीके के काफ़ी सारे जो रिफॉर्म्स हैं जो शिवाजी महाराज से मराठा एम्पायर से एसोसिएटेड हैं, आपको पता होना चाहिए। आपके लिए यहाँ पे एक होमवर्क है। बेसिकली होमवर्क ये है कि एक पेंटिंग है, एक चित्रकला है, एक पेंटिंग है जो सदर्न इंडिया के अंदर काफ़ी ज़्यादा प्रैक्टिस की जाती है, पर उस पेंटिंग को पैट्रोनाइज किया गया था मराठा किंगडम्स के द्वारा। तो कौन सी वो पेंटिंग है जिसको मराठा किंगडम्स के द्वारा पैट्रोनाइज किया गया, उसको सपोर्ट किया गया, उसके बारे में आप कमेंट सेक्शन के अंदर बताना। अगर आपको नहीं पता है तो पेंटिंग का जो चैप्टर है उसको जाके एक बार ओवरव्यू करना, उसको देखने की कोशिश करना कि कौन सी वो पेंटिंग है जिसको मराठा एम्पायर्स के द्वारा पैट्रोनाइज किया गया था। वो आपको फोक पेंटिंग्स के अंदर देखने के लिए मिलेगी कि कालमकारी है या कोई दूसरी पेंटिंग है जिसको मराठा एम्पायर्स के द्वारा पैट्रोनाइज किया गया था। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें नेक्स्ट टॉपिक की, नेक्स्ट टॉपिक है वाल्मीकि टाइगर रिजर्व के बारे में। बिहार का एकमात्र टाइगर रिजर्व है वाल्मीकि टाइगर रिजर्व। वाल्मीकि वैसे आपने, अगर आप स्पिरिचुअली में थोड़ा बहुत बिलीव करते हो तो वाल्मीकि रामायण के बारे में भी आपने सुना होगा। वाल्मीकि बेसिकली वो पर्सन हुआ करते हैं जो डकैती किया करते थे, बट लेटर फेज में उनमें उनके अंदर रिफॉर्म आता है और वो रामायण लिखते हैं बेसिकली। तो वाल्मीकि रामायण भी आपने सुनी होगी। तो वाल्मीकि टाइगर रिजर्व है जो बिहार के अंदर है और बिहार का एकमात्र टाइगर रिजर्व है जो ईस्टर्न मोस्ट लिमिट के अंदर पाया जाता है, हिमालय का जो तराई का जो रीजन है उसके अंदर में। अगर हम बात करें रिसेंटली ये न्यूज़ के अंदर में क्यों था वाल्मीकि टाइगर रिजर्व, तो रिसेंटली स्टूडेंट्स जो बिहार की गवर्नमेंट है उनके द्वारा एक फैसला लिया गया कि बिहार के अंदर जो वन हॉर्न राइनो है, जो एक सींग का जो राइनो होता है जिसको बेसिकली इंडियन राइनो के नाम से भी जानते हैं, तो वन हॉर्न राइनो की जो पॉपुलेशन है उसको एनुअली बेसिस पे तीन परसेंट की बेसिस पे इंक्रीज किया जाएगा और बिहार के अंदर इनकी जो पॉपुलेशन है वो यहाँ पे इंक्रीज होनी चाहिए। वो बेसिकली एक एफर्ट्स है जो लिए गए हैं, इनिशिएटिव्स लिए गए हैं बिहार की गवर्नमेंट के द्वारा। तो वाल्मीकि टाइगर रिजर्व जो ईस्टर्न मोस्ट लिमिट के अंदर पाया जाता है, हिमालयन का जो तराई का जो रीजन है वहाँ पे बिहार का एकमात्र जो टाइगर रिजर्व है जो सिचुएटेड है गैंगेटिक प्लेन्स के अंदर में, बायोजोग्राफिकल जोन है जो गैंगेटिक प्लेन्स का, उसके ईस्टर्न साइड में ये सिचुएटेड है। इसके अलावा स्टूडेंट्स अगर हम बात करें कि जो भाबर और तराई का रीजन है उनके कॉम्बिनेशन रीजन के अंदर ये वाल्मीकि टाइगर रिजर्व सिचुएटेड है। इसके अलावा अगर हम बात करें रिवर्स की, तो जो गंडक रिवर है वेस्टर्न के, जो वाल्मीकि टाइगर रिजर्व के वेस्टर्न साइड से फ्लो करती है।
पंडाई रिवर भी है, मानोर भी है, हर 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 हा भी है, मासान भी है और आपको देखने के लिए मिलती है कि भापसा नाम की जो रिवर है वो भी यहाँ पे वाल्मीकि टाइगर रिजर्व के पास से ही फ्लो करती है। तो काफ़ी सारी रिवर्स हैं वो आपको इस एरिया से फ्लो करती हुई दिखाई देंगी। वाल्मीकि टाइगर रिजर्व के बारे में हमने देखा, आप देखिए कि यहाँ पे बिहार के अंदर एक रिवर है जो अपना जो कोर्स है, जो उनका जो रास्ता होती है उसको वो चेंज करती है, उसको कौन सी रिवर कहा जाता है, सोरो बिहार के रूप से भी जाना जाता है। तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर बताना उसके बारे में। बेसिकली स्टूडेंट्स अगर हम बात करें उस रिवर के बारे में कुछ कैरेक्टरिस्टिक फीचर की, तो उस रिवर के द्वारा काफ़ी सारे जो यहाँ पे जो सेडिमेंट्स हैं वो लेके आती है वो रिवर, जब नेपाल से वो बिहार के अंदर एंटर करती है और वो सेडिमेंट्स काफ़ी ज़्यादा होने की वजह से आपको देखने के लिए मिलता है कि जो रिवर का जो कोर्स है, रिवर का जो रास्ता है वो फिल हो जाता है उस सेडिमेंट्स की वजह से। इसलिए बिहार गवर्नमेंट का एक इनिशिएटिव ये भी होता है कि उस रिवर के जो कोर्स है उसको कंटिन्यू क्लीन किया जाए। उसकी जो अगर हम हिंदी में बात करें तो उसकी जो गाद है उसको निकाला जाता है हर साल बिहार गवर्नमेंट के द्वारा, जिससे कि फ्लड से यहाँ पे बचाया जा सके। बट हर एक साल आपको बिहार का वहाँ फ्लड आपको देखने के लिए मिलती है बिहार के अंदर में। तो ये बेसिकली उस रिवर के बारे में आप कमेंट सेक्शन के अंदर बताना कि कौन सी रिवर है जिसको सोरो बिहार के रूप से जाना जाता है। नेपाल से वो एंटर करती है बिहार के अंदर में और सेडिमेंट्स बोरो करती है और फ्लड की जो सिचुएशन है हर एक साल देखने के लिए मिलेगी। जैसे ही उसका कोर्स फिल होगा वो अपना जो रास्ता है उसको चेंज करेगी। तो वाल्मीकि टाइगर रिजर्व के अंदर वन हॉर्न राइनो की पॉपुलेशन को इंक्रीज करने की बात की गई है। वन हॉर्न राइनो की अगर हम बात करें तो काजीरंगा के अंदर आपने देखे होंगे जो बेसिकली ये ग्रासलैंड इकोसिस्टम के अंदर ये पाए जाते हैं। ग्रासलैंड की जो सिचुएशन है वो आपको देखने के लिए मिले। अभी हमारी गवर्नमेंट के काफ़ी सारे इनिशिएटिव्स हैं जिसके थ्रू काजीरंगा के अंदर से इनका जो डी इनको डीकंजेस्टेशन किया जाए, वहाँ से दूसरे जो प्रोटेक्टेड एरिया है वहाँ पे शिफ्ट किया जाए। अगर काजीरंगा के अंदर कभी फ्लड की सिचुएशन क्रिएट होती है, क्योंकि स्टूडेंट काजीरंगा बेसिकली ब्रह्मपुत्रा के पास सिचुएटेड है, तो कभी फ्लड की सिचुएशन क्रिएट हो तो वन हॉर्न राइनोज को बचाया जा सके, क्योंकि इनकी जो 90% 70 से 80% जो पॉपुलेशन है वो आप का, काजीरंगा के अंदर ही आपको देखने के लिए मिलती है। वन हॉर्न राइनो के अगर हम आईयूसीएन स्टेटस की बात करें तो वल्नरेबल इनका आईयूसीएन स्टेटस है। रिसेंटली इनकी जो पॉपुलेशन है वो इंक्रीज हुई है, बट इनके लिए एक थ्रेट भी है स्टूडेंट्स। अब थ्रेट क्या है? थ्रेट आप देखिए कि इनका जो इनका जो हॉर्न है, इनका जो सींग होता है, इस सींग का बेसिकली पोचिंग की जाती है। इस सींग की पोचिंग की इसलिए की जाती है कि चाइना के अंदर काफ़ी सारी जो अगर हम बात करें जो अंधविश्वास की जो इंडस्ट्रीज होती हैं उनके अंदर इसको यूज किया जाता है तांत्रिक विद्या के अंदर, और इसका जो सींग है इसको यूज किया जाता है मेडिसिन्स के अंदर भी आपको देखने के लिए मिलता है। तो इसकी वजह से इनकी जो पोचिंग है वो आपको देखने के लिए मिलती है।
और भी काफ़ी सारे रीजन्स हैं जिनकी वजह से इनको जो थ्रेट है वो देखने के लिए मिलता है, जिसमें आप ह्यूमन और एनिमल का जो यहाँ पे कॉन्टैक्ट इंक्रीज हुआ है वो भी एक रीजन है। काफ़ी सारे जो एरियाज़ हैं वहाँ पे पाए जाते हैं। उत्तर प्रदेश के अंदर जो दुधवा नेशनल पार्क है वहाँ पे ये मिलते हैं। तो स्टूडेंट्स ये वाल्मीकि टाइगर रिजर्व के बारे में देखा। टाइगर रिजर्व के बारे में आपको पता होना चाहिए कि NTCA national tiger conservation authority नाम की एक एजेंसी है, उसके द्वारा टाइगर रिजर्व्स हैं उनको यहाँ पे डेजिग्नेट किया जाता है। एनटीसीए मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट के अंडर में आती है। एनटीसीए को 2005-6 के समय में वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 को अमेंड करते हुए इस इंस्टीट्यूशन को बनाया गया था। एक wild life crime control bureau भी है जो बेसिकली यहाँ पे जो हमारे एनिमल्स हैं उनका जो ट्रैफिकिंग है उसको रोकता है कंट्री के अंदर, wild life crime control bureau. तो एक ऑर्गेनाइजेशन और है का जो इन्वायरमेंट के जो ऑर्गेनाइजेशन हैं उनके बारे में आपको डिटेल में पता होना चाहिए। यूपीएससी के द्वारा इनसे क्वेश्चंस आपको देखने के लिए मिलते हैं। उसके बिहाइंड के दो रीजन हैं। एक तो यूपीएससी के एग्जाम का जो प्रीलिम्स का एग्जाम है उसी के थ्रू जो इंडियन फॉरेस्ट सर्विस के जो लोग हैं मेंस लिखने वाले वो भी इसी से सिलेक्ट होते हैं। इसलिए इन्वायरमेंट का जो एरिया है या अगर हम बात करें जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस हैं वो कंटिन्यू इंक्रीज हुए हैं पिछले कुछ सालों से, पिछले सात आठ दस साल से जो थर्टी परसेंट या ट्वेंटी परसेंट के आसपास जो इन्वायरमेंट के क्वेश्चंस आपको देखने के लिए मिलते हैं। स्टूडेंट्स नेक्स्ट टॉपिक की अगर हम बात करें, नेक्स्ट टॉपिक है हरिके वेटलैंड के बारे में। हरिके वेटलैंड आपको पंजाब के अंदर देखने के लिए मिलता है। तो अभी यहाँ पे जो बर्ड बर्ड्स का जो सेंसस है वो कंडक्ट कराया गया हरिके वेटलैंड के अंदर में। हरिके वेटलैंड इंडिया का, नॉर्दर्न इंडिया का सबसे लार्जेस्ट वेटलैंड है और इसके अंदर देखा गया कि जो माइग्रेटरी बर्ड्स हैं जो सर्दियों में विजिट करती हैं इंडिया के अंदर, क्योंकि इंडिया के थ्रू जो सेंट्रल एशियन फ्लाईवे है, सेंट्रल एशियन फ्लाईवे के अंदर गिरता है इंडिया, तो हमारे यहाँ पे सेंट्रल सेंट्रल एशियन फ्लाईवे के अंदर गिरने की वजह से जो हमारे साइबेरिया का जो रीजन है जहाँ पे विंटर के समय में सर्दी काफ़ी ज़्यादा होती है, तो वो लोग माइग्रेट करते हैं और विंटर के समय इंडिया के अंदर आपको जो माइग्रेटरी बर्ड्स हैं वो देखने के लिए मिलती हैं। तो स्टूडेंट्स अभी रिसेंटली बर्ड सेंसस के अंदर देखा गया कि जो हरिके वेटलैंड है जो पंजाब के अंदर सिचुएटेड है, यहाँ पे जो कंटिन्यू डिक्लाइन हुआ है माइग्रेटरी बर्ड्स का पिछले कुछ सालों से, तो ये यहाँ पे देखने के लिए मिला है। नॉर्दर्न इंडिया का सबसे लार्जेस्ट वेटलैंड है। वेटलैंड से रिलेटेड आपको कन्वेंशन का पता होगा, रामसर कन्वेंशन जिसे बोलते हैं। रामसर नाम की सिटी से उसको साइन किया गया था 1971 के समय में, 75 में वो एग्जिस्टेंस में आया हमारी गवर्नमेंट के द्वारा। इस इनिशियल फेज में जो केवला देव है, जो चिल्का लेक है, उसको डेजिग्नेट किया गया था रामसर साइट के बारे में। फिर आप प्रेजेंट समय में अगर हम बात करें 75 साइट्स हैं हमारे यहाँ पे रामसर साइट्स।
इसके अलावा स्टूडेंट्स हरीके वेटलैंड की बात करें, आप देखें कि इसी का जो सेम नेम है आपको जम्मू कश्मीर में देखने के लिए मिलता है, ऐसा ही सेम नेम है। और यूपीएससी के द्वारा 2022 का जो पेपर है, 2022 का जो पेपर है उसमें इसी तरीके से जो क्वेश्चन है वो पूछे गए थे। आप देखिए यूपीएससी के द्वारा सिमिलर जो वर्ड है, सिमिलर जो डाटा है वो रख दिया जाएगा और आपकी जो एग्जैक्ट नॉलेज है उसको टेस्ट किया जाएगा। तो एक जम्मू कश्मीर के अंदर भी वेटलैंड पाया जाता है, यहाँ पंजाब के अंदर जो पाया जाता है उसको हरीके वेटलैंड के रूप में जानते हैं। तो अगर हम बात करें हरीके वेटलैंड के बारे में, तो हरीके वेटलैंड बेसिकली स्टूडेंट जो तरन तारन, फिरोजपुर और कपूरथला नाम के डिस्ट्रिक्ट हैं वहाँ पे ये देखने के लिए मिलता है, जहाँ पे सतलुज और ब्यास रिवर के कन्फ्लुएंस के अंदर ये सिचुएटेड है। हरीके वेटलैंड के अंदर आपको रेयर जो स्पीसीज़ हैं वो भी आप यहाँ यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेंगी। जो माइग्रेटरी बर्ड स्पीसीज़ हैं वो विंटर के समय आपको देखने के लिए मिलेंगी। और विंटर के समय में यहाँ पे जब माइग्रेटरी स्पीसीज विजिट करती हैं तो इसको कहा जाता है हरी के पट्टन, हरी के पतन के नाम से, पट्टन के नाम से इसको जाना जाता है हरी के वेटलैंड को। तो स्टूडेंट्स ये हरी के वेटलैंड के बारे में था। नेक्स्ट अगर हम बात करें स्टूडेंट्स, नेक्स्ट है देबरीगढ़ टाइगर रिजर्व के बारे में। देबरीगढ़ टाइगर रिजर्व को बताया गया है कि इसको टाइगर रिजर्व का जो स्टेटस है वो ग्रांट किया जाएगा रिसेंटली आने वाले समय में। अब ये टाइगर रिजर्व का जो स्टेटस है वो किसके द्वारा ग्रांट किया जाता है ये आपको पता होना चाहिए। नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी, जिसको 2006 के समय क्रिएट किया गया वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 को अमेंड करते हुए। तो national tiger national tiger conservation authority के द्वारा बताया गया है कि जो डेबरीगढ़ टाइगर रिजर्व है उसको यहाँ पे स्टेटस है वो ग्रांट किया जाएगा आने वाले समय में। प्रेजेंट समय में ग्रांट नहीं किया गया है स्टूडेंट्स, आने वाले समय में ग्रांट किया जाएगा, ये न्यूज़ के अंदर लिखा हुआ है, अभी नहीं किया गया है ऑन पेपर, ये आपको पता होना चाहिए। देबरीगढ़ टाइगर रिजर्व कहाँ सिचुएटेड है? ये वेस्टर्न पार्ट जो है हमारे उड़ीसा का, उड़ीसा के वेस्टर्न पार्ट के अंदर ये सिचुएटेड है। सेकंड आपको इंपॉर्टेंट बात ये पता होनी चाहिए कि डेबरीगढ़ टाइगर रिजर्व को अगर ग्रांट किया गया, अगर टाइगर रिजर्व का जो स्टेटस है वो दे दिया गया, तो इससे पहले अफ्रीका के अंदर, सॉरी उड़ीसा के अंदर, सॉरी स्टूडेंट्स, उड़ीसा के अंदर इससे पहले दो टाइगर रिजर्व और आपको देखने के लिए मिलते हैं, सिमलीपाल है एंड सतकोसिया है। सिमलीपाल टाइगर रिजर्व और सतकोसिया टाइगर रिजर्व आपको देखने के लिए मिलते हैं। और अब अगर इसको ग्रांट किया जाता है तो Debrigarh tiger reserve third tiger reserve वहाँ पे होगा। स्टूडेंट सिमलीपाल टाइगर रिजर्व के अंदर आपको ब्लैक टाइगर भी देखने के लिए मिलते हैं, जो जेनेटिक म्यूटेशन की वजह से उनका जो अपीयरेंस है वो ब्लैक हो चुका है। तो रेयर ब्लैक टाइगर भी आपको सिमलीपाल टाइगर रिजर्व के अंदर देखने के लिए मिलते हैं। 2021 के समय इनको पहली बार डिटेक्ट किया गया था ब्लैक टाइगर रिजर्व को, जो म्यूटेशन की वजह से उनका जो स्किन है वो ब्लैक अपीयर होता है।
अगर हम बात करें डेब्रीगढ़ टाइगर रिजर्व के इनसाइड एरिया, ही ऐसा एरिया है जहाँ पे वीर सुरेंद्र साई नाम के जो फ्रीडम फाइटर हैं उन्होंने अपनी रिबेलियन के समय इसको अपना बेस बनाया था। यहाँ पे वो रहे थे डिब्रीघाट, डिब, डेब्रीगढ़ टाइगर रिजर्व के इनसाइड के एरिया के अंदर में। तो स्टूडेंट्स, ये आज का हमारा Current Affairs का डिस्कशन था। हमने डेब्रीगढ़ टाइगर रिजर्व के बारे में बात की, हरिके वेटलैंड के बारे में बात की, वाल्मीकि टाइगर रिजर्व के बारे में बात की और बात की हमने छत्रपति शिवाजी महाराज के बारे में और उनसे रिले उनसे रिलेटेड इम्पोर्टेंट जो किले हैं उनके बारे में। शिवाजी महाराज गोरिल्ला वॉरफेयर के इनको मास्टर के रूप में जाना जाता है। जैसे इनके द्वारा अफजल खान है, उनका जो मर्डर किया गया था, उनको उनका जो असैसिनेशन किया गया था शिवाजी महाराज के द्वारा। तो काफ़ी कुछ रिलेटेड है शिवाजी महाराज के बारे में, डिटेल में आपको इनको बारे में रीड करना चाहिए। तो स्टूडेंट्स, ये आज का हमारा Current Affairs का डिस्कशन था। कंटिन्यू इसी तरीके से आपसे मिलते रहेंगे। Thank you students, thank you very much.